हेलो एवरिवन मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको यह वताऊंगा कि आप इस ठोक पे टीपी, एसल और टीएसल का यूज कैसे करें विठालगो और इस चीज को जो हमने नाम दिया है वो फेक मेनिजमेंट नाम दिया है क्योंकि आपका ब्र अगर आप इस वीडियो को देखके आपका कोई ब्रोकर है तो आप सेम पैटन उसके साथ भी फोलो कर सकते हैं अभी के लिए मैं आपको जो दिखाने जा रहा हूँ वो आप यहां देख सकते हैं तो मैं मानके चल रहा हूँ आप हमारे पास पहले से आए ओटोमेशन पता रहा हूँ आप यहां आओगे लोगिन कर लोगिन करने के बादेश्वॉर्ट पर जाओ हूँ ऑगया तो आपको देखो यहां पर दोई moza पाइज चाहिए पहले तो आपको सेंटक्स पीज चाहिए और दूसरा पेज चाहिए आपको सिंबल पेज तो हम क्या कर लेते ह लिए आते हैं तो हमें जो दो पेची वो क्या चीए एक syntax पेज ये रहा हमारा syntax पेज और एक symbol पीज ये रहा हमारा symbol पेज्ट तो मैं आपको live order लगा के दिखाऊंगा तो जैसे की अभी क्या करते हैं यह आप option में भी कर सकते हैं मेरे पास option के लिए fund नहीं है तो मैं आपको यह किसके अंदर दिखाऊंगा मैं आपको इसके अंदर दिखाऊंगा क्या कहते हैं इस टॉक के अंदर आप इसे option में भी कर सकते हैं auto strike price जो हमारा feature है उसके साथ यहां पर आप देखोगे यहां पर आप इस टॉक वी टू देखोगे यह इस पर किलिक करोगे क्योंकि आप इस टॉक वी टू जो हमने बनाया है इसके अंदर आपको free API मिल जाते है within minute और आप इसकी वीडियो भी देख सकते हैं तो मैं यहां पर SBI ले लिता हूँ as example के लिए तो सिंबल में SBI ले लिए NSC ले लिए quantity 1 ले लिए buy कर लेते हैं यहां पर आपको एक option दिखेगा with TP और SL आपको with TP SL पर किलिक करना है जैसे आप with TP SL पर किलिक करोगे आपके सामने आ जाएगा fake stop loss, fake target and fake TSL TSL की वीडियो में particular एक अलग से बना दूँगा अभी हम target और SL की बात कर लेते हैं तो आपको क्या करना है जैसे मैंने 1 रुपे का TP और 1 रुपे का SL दे दिया and intraday करके यह centex generate कर दिया तो मेरा centex generate हो गया इसे मैं copy कर लेता हूँ करा notification पर गया पहले मैंने check कर लिया कि मेरा webhook दलावा है तो I think दलावा है नहीं दलावा होगा तो मैं दाल दूँगा तो यह मैंने syntax दाल दिया और इधर मैंने नाम दे दिया test alerts इसको नाम test alert दे दिया आपको अपना webhook लेकर आना है तो आप webhook add करने के वाद create कर दोगे create करोगे तो आपका alerts side में create हो जागे देखो मेरा alerts test नाम से create होगे पहले का alert है इसे मैं remove कर देता हूँ तो अब मैं आपको पिश्टोक पर ले जाता हूँ यह मेरे पास एक account है मेरे friend का तो इसके अदर मैं आपको ले जाता हूँ trade पे and position पर position पर आप देखोगे यहां पर आपको कोई भी position नहीं दिखरी ठीक है जी तो जैसे ही मेरा order लगेगा अब मैं आपको जो दिखाने वाल जब alerts आता जब order लगता है तो यह alerts आया और यह देखो मेरा order यहां पर लग गया एक quantity से SBI के अंदर अब यहां पर आप देखोगे जो मेरा price है वो तो लग गया अगर आप मेरे dashboard पे जाओगे dashboard पे एक page बना रखा है हमने fake management आप इस पे जाओगे तो यहां पर देखो एक entry हुई है अभी आप time देख सकते हैं एक बचके 7 minute और अगर हम इधर देखें time दिखाता है तो कहीं इधर चलो time नहीं दिखा रहा order में दिखा रहोगा यह रहा order जो आया था एक बचके 7 minute पे आय इसे और जो इस पर लगावा है वो 596 पर लगावा है आप देख सकते हो तो 596.8 पर लगावा है तो आपको क्या बताना चाहरों में जैसे इस price से नीचे यह जाता है तो मेरा automatic यह trade कर जाएगी अगर इस से उपर जाता है तो automatic मेरी trade कर जाएगी तो अभी के इस आप से जो price दे रखा और अगर हम current price देखें SBI का अगर हम देखें तो यह जो चल रहा है 95 चल रहा है 95 80 पैसेज करीवन चल रहा है तो अगर आप देखोगे तो अभी तो टिगर होने से रहा तो अभी हम क्या करते हैं आपको दिखाने के लिए इधर गया और इसके अंदर price बदल देता हूं कि इससे नीचे price जाए तो वैसे ही 95.8 कर देता हूं मैं और 8 करने के बाद सेव कर देता हूं सेफ करने के बाद अगर मैं इधर देखोगे तो यहां पर जैसे मेरी पोजिशन अभी net quantity 0 दिख रहा है जैसे यह 90 अभी जो मैंने दाला था यह 20 पैसे उससे बढ़ गया अगर आप पर देखोगे SBA का price मैंने 95.80 पैसे दाला है और अब यह I think 95.60 पैसे पर आगया तो I think यह trade मेरी close हो जानी चाहिए और अभी तक trade close नहीं हुई एक बार देख लेते हैं कितने पर दाल रखा मैंने नई मैंने 95 50 पैसे दाल रखा है ठीक है जी तो यहां मेरे से गलती हो दी जबी मैं बोला trade close क्यों नहीं हुई अब जैसे 95 से नीचे जाता है मतलब अब 45 पैसे अब यह trade close हो जानी चाहिए यह देखो हमने क्या करा 0.05 10 पैसे का stop loss दाल देते हैं 10 पैसे बहुत होता है 10 पैसे का stop loss 10 पैसे का TP and symbol को change कर देते हैं इस बार इस बार कर देते हैं हम अरे symbol change करने के चक्कर में पूरा change होगी and SBI रखते हैं क्योंकि SBI के अंदर movement हो रखी है तो 10 पैसे की movement तो इसी में मिलेगी दुबार से कर देते हैं NSE quantity 1 by market और market नहीं हाँ TPSL लेना है 0.01 10 पैसे का SL 10 पैसे का TP intraday generate और generate होगया copy करा copy करने के बाद दुबार से हम tigger कराएंगे दुबार से tigger कराने के लिए हम इधर गये horizontal पर गये और यहाँ पर syntax को change कर दिया आप यह चीज indicator के साथ कर सकते थे बट मैं आपको horizontal line के साथ दिखा रहा हूँ और दुबार से order लगाने जा रहा हूँ जैसे मैं order लगाऊंगा इधर alerts आएगा alerts का wait करते हैं तो यह मेरा alerts आगया यह मेरा alerts आगया अब इधर जाएंगे तो यह मेरा order भी लग गया होगा एक position से लग गया अगर fake management में जाएंगे अचा मैंने उस time आपको page refresh करके नहीं दिखाया अगर page refresh करके दिखाता हो तो यह running जो दिख रहा है न यह exit हो जाता यह exit हो गया अचा यह भी exit हो गया जो हमने 5 पैसे का 10 पैसे का stop loss लगाया था यह भी exit हो गया अगर आप position देखो गया जीरो हो गया क्योंकि हम बात कर रहे थे इतने में 10 पैसे की moment आ गई ठीक है जी तो इस तरीके से TPSL काम करता है और इसकी TSL की वीडियो मैं अलग से बना दूगा I hope आपको पता चल गया होगा fake management कैसे काम करत है और इससे related जो option में हमने काम करा है fake management के साथ वो भी वीडियो दाल रखी है तो thank you for watching this video and bye